जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जून माह के पहले सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में। एक जून से सात जून तक का समय कुंभ राशि के लोगों के लिए किस तरह से व्यतीत होगा, इन सात दिनों में जो ग्रह नक्षत्रों में परिवर्तन हो रहे हैं, जो उथल-पुथल हो रही है, जो शुभ योग बन रहे हैं, जो अशुभ योग बन रहे हैं, उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से प्रभाव डालेगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में हम विस्तार से। आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, करियर, नौकरी, दुकान, सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ जानेंगे और वीडियो के अंत में उपाय भी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक देखें और आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये जो सप्ताह है ये बेहद खास सप्ताह रहने वाला है, क्योंकि एक जून से सात जून तक ग्रहों में इस तरह से फेरबदल होने वाला है जो सभी लोगों को प्रभावित करेगा। लेकिन यहाँ कुंभ राशि की हम बात कर रहे हैं। अगर हम देखिए चंद्रमा की स्थिति की ही बात करें तो चंद्रमा एक जून से कन्या राशि से और सात जून धनु राशि तक जाएगा, यानी ये आपके आठवें, नौवें और दसवें भाव को प्रभावित करने वाला है। और चंद्रमा की ये जो स्थिति होगी इन सात दिनों में आपके तीन ग्रहों को प्रभावित करने की, उसके अनु, अनुसार भी रिजल्ट आपको मिलेंगे। इसके अलावा एक जून के दिन गंगा दशहरा का दिन है, जिस दिन गंगा का अवतरण पृथ्वी पर हुआ था, बहुत ही खास दिन है। इसके बाद दो जून के दिन एकादशी तिथि है, जो निर्जला एकादशी है। सभी तिथियों में से चौबीस तिथियां, चौबीस एकादशी होती हैं एक वर्ष में, और उनमें सबसे सर्वश्रेष्ठ जो एकादशी होती है वो निर्जला एकादशी होती है, क्योंकि इस दिन बिना जल अन्न ग्रहण किए व्रत किया जाता है और पानी का दान किया जाता है। इसके बाद पाँच जून को चंद्र खंडग्रास है, यानी चंद्र ग्रहण है पाँच जून को, जो बेहद खास है, और ये चंद्र ग्रहण वृश्चिक राशि में है, तो इसका प्रभाव भी इस सप्ताह में आपको देखने को मिलेगा। यानी इतनी तरह से जो स्थितियां हैं वो परिवर्तित हो रही हैं, ये पूरे सप्ताह की गतिविधियों को परिवर्तित करने वाली है। यानी हर दिन कुछ नया होने वाला है, हर दिन कुछ सावधानी या कुछ उपाय या फिर अच्छे लाभ की प्राप्तियां आप सभी को होने वाली हैं। और किस किस तरह से होने वाली हैं, चलिए हम जान लेते हैं। पहले हम बात करते हैं एक और दो जून दोपहर बारह बजे तक की। चंद्रमा आपके अष्टम भाव में होंगे, यानी कि कन्या राशि में होंगे।
कन्या राशि में चंद्रमा है अष्टम भाव में, और अष्टम भाव में जो चंद्रमा की स्थिति होती है बहुत अच्छी नहीं मानी जाती है, कुछ लाभ भी कराती है और कहीं आपको सावधानियां भी रखनी होती हैं। एक तो इन दिनों में विद्यार्थी जो हैं उनको थोड़ा संयम से पेश आना होगा। आपका मन पढ़ाई से इधर उधर हो सकता है, मन पढ़ाई में नहीं लग पाएगा, इसलिए आपको ज़रूरत होगी कि आप ज़्यादा ध्यान दें अपनी पढ़ाई पर, अपने आप को फोकस करने की तरफ। इसके लिए आप मेडिटेशन ज़रूर करें। इसके अलावा इन दिनों में धन का लेन देन करते समय आपको सावधानी ज़रूर रखनी है, क्योंकि अष्टम भाव के चंद्रमा है और यहाँ आपके लिए स्थितियाँ जो निर्मित होंगी वो ऐसी होंगी कि धन आने के भी योग बनेंगे, धन आने के प्रबल योग बनेंगे, लेकिन धन खर्च होने के यानी धन जाने के भी प्रबल योग आपके लिए बनने वाले हैं। दोनों ही तरह से स्थितियां होंगी। मन किसी बात को लेकर थोड़ा व्याकुल हो सकता है, चिंतित हो सकता है, कोई ऐसी बात आपको चिंता का विषय आपके लिए बना सकती है जिससे मन में अशांति हो। तो इसके लिए आप थोड़ा धैर्य से काम लेंगे, आगे आने वाला समय आपके लिए परिवर्तित होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन एक मई, एक जून, एक जून का जो समय है वो गंगा दशहरा का दिन है। इस दिन आप गंगा दशहरा के दिन माँ गंगा की कुछ उपाय ज़रूर करें जो आपके जीवन को कई तरह से परिवर्तित कर सकते हैं। और देखिए दो जून का दिन निर्जला एकादशी का दिन है। ये जो जून माह के शुरुआती दो दिन हैं ये बहुत खास हैं और सबसे ज़्यादा खास इसलिए है क्योंकि इन दिनों में किए गए उपाय बहुत कारगर साबित होते हैं। तो इन दो दिनों में आप ज़रूर उपाय करें। क्या उपाय करें ये भी हम आपको बताएंगे। तो एक जून के दिन गंगा दशहरा का दिन है, तो एक तो इस दिन आप गंगा जी का आशीर्वाद लेने के लिए गंगा स्नान करें, जो आप घर में ही कर सकते हैं। अपने स्नान के पानी में गंगा जल डालकर आप गंगा स्नान करें, ये आपको गंगा स्नान के जितना ही फल देगा। साथ ही कुछ उपाय करें, अपने पूरे घर में इस दिन गंगा जल का छिड़काव ज़रूर करें। इससे आपके घर की जितनी भी नकारात्मकता है वो सभी का नाश होगा और सकारात्मकता का वास होगा। इस दिन आप गंगा दशहरा की कथा भी सुन सकते हैं, जो हम ज़रूर अपनी चैनल पर लेकर आएंगे, आप ये सुने। और जो दो जून का दिन है ये सर्वश्रेष्ठ दिनों में से एक है, बहुत शुभ योग में आया है दो जून का दिन, क्योंकि ये निर्जला एकादशी का दिन है। अगर आप पूरे वर्ष में कोई एकादशी नहीं करते हैं तो इस दिन आप ज़रूर व्रत रखें जो बिना जल के रखी जाती है, यानी जल ग्रहण नहीं किया जाता है। और अगर आप व्रत नहीं भी रखते हैं तो दान ज़रूर करें। इस दिन पानी का दान किया जाता है, प्याऊ लगाए जाते हैं, मटके का दान किया जाता है, सत्तू का दान किया जाता है। इन चीज़ों का दान इस दिन करने से आपके जीवन में जो चंद्रमा संबंधी परेशानियां हैं वो आपके जीवन को प्रभावित करती हैं, मानसिक पीड़ा से आपको मुक्ति मिलती है, जो चिंताएं हैं उनसे मुक्ति मिलती है। देखिए जल जो है वो चंद्रमा का कारक ग्रह है और यहाँ जल का जो दान होता है वो आपके चंद्रमा को भी मजबूत बनाता है और साथ ही आपकी हर चिंताओं को मिटाता भी है। और साथ ही ये जो एकादशी है ये आपको सभी 24 एकादशियों के व्रत का फल दिलाता है, इसीलिए ये इतना अहम एकादशी का दिन माना जाता है। भगवान विष्णु की पूजा अर्चना ज़रूर करें और दान पुण्य ज़रूर करें। इस दिन का फ़ायदा आप ज़रूर उठाएं।
इसके बाद की हम बात करते हैं, चंद्रमा की स्थिति दो जून को दोपहर को परिवर्तित होगी और कन्या राशि से निकलकर तुला राशि में चंद्रमा आ जाएंगे। हाँ, दो तारीख की दोपहर से तीन और चार जून तक चंद्रमा आपके नौवें भाव में होंगे। तो देखिए, नौवें भाव में तुला राशि में चंद्रमा की स्थिति जो है वो बहुत अच्छी है। ये जो दिन होंगे ये आपके जो दिनचर्या है उसको बेहद प्रभावित करते हुए नजर आएंगे। जो मानसिक पीड़ा आपको पिछले दिनों में हुई थी वो मानसिक पीड़ा अब आपकी दूर होती हुई दिखाई देगी। कुछ कामों में भाग्य का बहुत ज़बरदस्त सपोर्ट दिखाई देगा। यहाँ आपको अगर आप डेली इनकम से जुड़े हुए हैं तो देखिए यहाँ आपको डेली इनकम वाले लोगों के लिए बहुत अच्छे प्रॉफिट देखने को मिलेंगे। उनका काम तेज गति पकड़ता हुआ दिखाई देगा। डेली आय में वृद्धि के योग आपके लिए बनते हुए दिखाई देंगे। तो ये चंद्रमा की जो नवम भाव में स्थिति है वो काफ़ी अच्छी स्थिति आपके लिए रहने वाली है। ये दिन आपके लिए, आपके दाम्पत्य जीवन के लिए, पारिवारिक जीवन के लिए बेहद अच्छे रहने वाले हैं। एक दूसरे का सपोर्ट आपको मिलेगा। लव रिलेशनशिप के लिए भी बेहद अच्छे ये ढाई दिन रहने वाले हैं, क्योंकि भाग्य भाव में चंद्रमा है और ये चंद्रमा की जो स्थिति है ये बेहद अच्छी स्थिति है। नौवां भाव जो होता है वो धर्म का भाव भी होता है, धार्मिक कार्यों का भाव भी होता है। तो इस समय आपकी धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, धर्म कर्म के कार्य करते आप नजर आएंगे और साथ ही कुछ दान पुण्य का काम भी कर सकते हैं जो आपके जीवन को प्रभावित निश्चित रूप से करेगा। ये समय उन लोगों के लिए अच्छा है जो स्टॉक मार्केट से जुड़े हैं, शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, यानी जितने भी जो काम होते हैं जिनमें भाग्य का साथ चाहिए होता है, भाग्य के सपोर्ट से कामयाबी मिलती है, उन कामों के लिए ये जो ढाई दिन है ये बेहद खास ढाई दिन रहने वाले हैं। आपको इन कामों में ज़बरदस्त तरक्की देखने को मिलेगी। कंसल्टेंसी के काम से जुड़े हैं तो उसमें भी आपको तरक्की देखने को मिलेगी। ये समय आपके लिए ऐसा होगा कि कम मेहनत में ज़्यादा रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, यानी यहाँ भाग्य का सपोर्ट आपको अपने काम में देखने को मिलेगा, जिससे आपको अच्छे लाभ यानी आपकी उम्मीद से ज़्यादा आपको लाभ की प्राप्ति होने का योग है। अब बात करते हैं अगले ढाई दिनों की। तो चंद्रमा चार जून दोपहर एक बजे राशि परिवर्तित करेंगे और आपके दसवें भाव में जाएंगे और छः जून शाम तीन बजे तक चंद्रमा आपके दसवें भाव में रहेंगे। दसवां भाव कर्म का भाव होता है, तो कर्म के भाव में चंद्रमा की स्थिति यानी वृश्चिक राशि में चंद्रमा की स्थिति होगी। और पाँच जून में चंद्र ग्रहण भी आने वाला है जो सुबह के वक्त पड़ेगा ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर दो बजे के आसपास तक ये चंद्र ग्रहण रहने वाला है। और ये जो चंद्र ग्रहण है ये आपके कर्म क्षेत्र में हो रहा है। कर्म क्षेत्र में चंद्र ग्रहण का होना, वृश्चिक राशि में चंद्र ग्रहण का पड़ना आपके कर्म को कहीं ना कहीं प्रभावित करता हुआ जरूर दिखाई देगा। हालांकि कुंभ राशि के लोगों के लिए ये चंद्र ग्रहण अच्छा है। इस चंद्र ग्रहण के दौरान आपको लाभ ही मिलेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत प्रभावित ये अपनी जो इसकी प्रकृति है उसके अनुसार, क्योंकि देखिए जो चंद्र ग्रहण होता है राहु केतु की वजह से होता है, इसीलिए जो इसकी प्रकृति है वो कहीं ना कहीं कर्म को प्रभावित जरूर करती हुई दिखाई देगी। ये दिन आपके लिए काफ़ी व्यस्तता भरे रह सकते हैं, आपके भागदौड़ के दिन रह सकते हैं। कर्म क्षेत्र में चंद्र ग्रहण का होना आपके लिए आपके कर्म को प्रभावित करेगा, लेकिन आपके काम की स्पीड को भी बढ़ाएगा। भागदौड़ रहेगी, थकान भी होगी, लेकिन उसका रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। यानी जो आप मेहनत करेंगे, जो भागदौड़ करेंगे, उसका रिजल्ट पॉजिटिव देखने को मिलेगा। इनका फल आपको अच्छा मिलेगा, क्योंकि ये चंद्र ग्रहण आपके लिए बेहद अच्छा रिजल्ट देने वाले साबित होंगे। ये समय पारिवारिक जीवन के लिए भी अच्छा है और विद्यार्थियों के लिए भी ये समय अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने का है। इस समय अवधि में आपको जो आपका पारिवारिक जीवन है वो सपोर्टेड रहेगा, आपके माता-पिता का सहयोग आपको प्राप्त होगा और यहाँ जो शादीशुदा जातक हैं उनको ससुराल पक्ष से कोई खुशखबरी सुनने को ज़रूर मिल सकती है। ये समय काफ़ी अनुकूल आपके लिए बना रहेगा। तो इस दिन देखिए 5 जून के दिन जो चंद्र ग्रहण है उस दिन कुछ उपाय आप ज़रूर करें। आप विष्णु मंत्र का जप कर सकते हैं या फिर आप अपने गुरु मंत्र का, अपने इष्ट देव का जो मंत्र है उसका जप ज़रूर करें, क्योंकि इस दिन जो मंत्र का जप किया जाता है वो सिद्ध हो जाता है, इसलिए इस दिन जप करना ज़रूर होगा। आप चाहे तो विष्णु मंत्र का जप कर सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। इस मंत्र का जप आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। इसके बाद हम बात करते हैं आगे आने वाले दिनों की। 6 जून को शाम 3 बजे चंद्रमा राशि परिवर्तित करके आपके 11वें भाव में जाएंगे, धनु राशि में, और 7 जून तक वहीं रहेंगे। देखिए 11वें भाव में चंद्रमा, यहाँ केतु उपस्थित हैं और चंद्रमा की स्थिति है, ये लाभ भाव है, तो ये जो स्थिति होगी ये भी आपके लिए बेहद अच्छी रहने वाली है और यहाँ आपको लाभ की प्राप्ति होगी। आपको अपने जो आपने काम किया है, जो इस सप्ताह में आपने जो मेहनत की है, उसका रिजल्ट आपको इस सप्ताह के अंत तक बहुत ही शुभ देखने को मिलेगा। जीवन को परिवर्तित करने वाला रिजल्ट भी ये हो सकता है। इस समय हमें आपके लिए गाड़ी, मकान, ऐसी चीज़ों की खरीदारी का योग भी बना हुआ है। पैतृक संपत्ति से लाभ का योग भी है, जो आपके लिए इस सप्ताह के अंत के दिन आपको लाभ से लाभ में परिवर्तित इस सप्ताह को कर देगा। तो ये जो सप्ताह है ये कई तरह से आपके लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है, लेकिन जो उपाय बताए हैं उन उपायों को आप ज़रूर करें। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।